चर्फा flying Eeeek बार यक बहुत बड़ा बिजनसमेन एक छोटे से गाउं में जाता है उसका प्लैन होता है कि उस गाउं में एक फैक्ट्री लगानी रहा वो एक ऐसी जगे टक कह जाता है जहाँ पर उसके सामने नदि होती है उसके सामने उता है अब उसके पास में दो आप्शिन्स होते हैं एक कि वो सड़क के रास्ते से घूम करके उस गाउं तक पहुचे जिसमें करीब करीब आट घंटे लगेंगे क्योंकि डिरेक कोई रास्ता नहीं है वहां तक पहुचने का दूसरा कि सिरफ बीस मिनिट में एक नाव में बैठ करके उस नदी को पार करके उस गाउं तर पहुच जाएं तो अपना टाइम बचाने के लिए उसने उस नाव में बैठने का डिसीजिन लिया वो नाव बहुती छोटी सी थी जिसमें एक तरफ एक आदमी बैठा था जो की नाव चला रहा था और दूसी तरफ ये बिजनसमें बैठा हुआ है तो नाव में बैठने के थोड़ी देर बात उस बिजनसमें ने उस नाव वाले से पूछा तुझे पता है तरी नाव में कौन बैठा है तो नाव वाले ने बड़े भोले पन से कहा हाज जोड़ करके नहीं साब मुझे नहीं पता कौन है तो बिजनसमें बोला अरे तू अखवार नहीं बढ़ता है क्या हर दूसरे दिन मेरी फोटो आती है अखवार में तो नाव वाला बोला अरे साब मुझे कहां पढ़ना लिखना आता है एसी जिन्दगी का क्या फाइदा यह सुन करके उस नाव वाले को बुरा तो लगा लेकिन उसने कुछ नहीं कहा थोड़ी देर बाद वो बिजनसमें उस नाव वाले से बोला अभी कुछी दिन बाद यह जो सामने तू जमीन देख रहा है यहाँ पर मेरी एक बहुत बड़ी फैक्टरी होगी जहाँ पर हमारे ब्रैंड की मिल्रल वाटर की बॉटल्स बनेगी उस नाव वाले को बात समय नहीं आई उसने का क्या बनेगा साथ तो बिजनसमें थोड़ा सा इरिटेट होकर के बोला कि हमारे यहाँ पर पानी की बोतले बनेगी जो तेरे गाउं में नहीं बिखेगी लेकिन शहरों में बहुत बिखती है अरे कभी तु शहर गया होगा तो तुम्हें देखी होगी पानी की बोतले रखी होती है दुकानों पर फिर ओ नाव वाला बोला अरे साब मुझे कैसे पता होगा मैं तो कभी इस गाउं से बाहर गया ही नहीं फिर ओ बिजनसमेन उसके पर हस्ते वे बोला तु कभी इस गाउं से बाहर तक नहीं गया तुझे पता ही नहीं की शहर क्या होता है अरे ऐसी जिन्दगी का क्या फाइदा उसकी ये बात सुन करके उस नाव वाले को सच में लगने लगा कि मेरी जिन्दगी शायद किसी काम की नहीं है अपनी इस सोच की वज़े से उसका नाव से ध्यान हटा और तब ही नाव की टक्कर हो गई एक बड़े से प्रक्ष जिसकी वज़े से नाव में पानी भाने लगा और नाव दूगने लगी उस जगे पर पानी बहुत ही गहरा था और किनारा दूर था नाव वाले को समझ आ गया कि अब इस नाव को बचाने का कोई तरीका नहीं है और वो अपनी जान बचाने के लिए नदी में छलांग मारना ही वाला था तब ही उसनों उस बिजनसमें से पूछा साब आपको तैरना तो आता है ना तो बिजनसमें गपरा करके बोला ऐसा क्यों पूछ रहे हूं मुझे तैरना नहीं आता है उसकी ये बात सुन करके नाओ वाले को हसी आगे और वो बोला अरे साब आपको तैरना तक नहीं आता है ऐसी जिन्दकी का क्या फाइदा ये सुन करके उस बिजनसमें को अपनी गल्ती का एसास हुआ और वो हाथ जोड़ करके उस नाओ वाले से बोला तुम जो कहोगे मैं तुमें दूपा बस मेरी जान बचा लो तो उस नाओ वाले ने बोला अरे साब आप घबराओ नहीं मुझे सिर्फ तैरना नहीं आता है मुझे डूपते हो लोगों को बचाना भी आता है आप मुझे कसके पकड़ लो मैं आपको कुछ नहीं होने दूँ और फिर उस नाओ वाले ने ना सिर्फ अपनी बल्कि उस बिजनसमें की भी जान बचाई तो इस कहानी से हमें बहुत बड़ी सीख ले सकते है कि हमें जिन्दगी में कभी भी किसी कभी मजाक नहीं उड़ाना चाहिए या उसको अपने से कम नहीं समझना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता कि हमें कभ कहां कैसे किस की जुरत पड़ जाए नहीं चाहिए और झाल किस जुरत में करते है किस आया चाहिए